हमस्कार मैं हूँ आपके साथ शिप्रसानिय और आप देख रहे हैं दिल्ली नाइट स्राएं उत्तरपरदेश के शामली में रेलवे पुलिस का एक बेहदी बेरहम चहरांद सराय है तरसल एक पत्रकार के साथ ना सिर्फ रेलवे पुलिस ने मारपीट की बलकि उसके साथ बरबरता की गई वो पत्रकार मंगलवार की रात शामली के रेलवे ट्रैक पर एक ट्रेन के पट्रदी से उतर जवाने की ख़बर को कवर करने वहाँ पहुचा था उसी वक्त जियारपी यानि गौर्मेंट रेलवे पुलिस के जवाने उसके साथ मारपीट की आपको बताते हैं यह जो पूरी घटना थी यह कैमरे में कैद हो गई और पत्रकार अमिश्यरम का कहना है कि पुलिस ने ना सर्फ उनके साथ मारपीट की बलकि उनके भू में पे स्वाल खड़े करती है कि या पत्रकारों को खबर भी कवरेज करने का धिकार अब नहीं रहा है क्योंकि जिस तरीके से वो वीडियो सामने आया है और उस वीडियो में पत्रकार के साथ मारपीट की गई है तरसल जो जी आर्पी के जो भी जवान है वो वर्दी में अपनी न जब उसने कैमरा उठाने के पनी कोशिश की तो उसके साथ मारपीट की गई और उसके बाद उसे लौकर में बंद कर दिया गया और जहां उसके कपड़े उतारे गए उसके साथ बरबरता की गई तो ये पूरी घटना है मंगलवार की जाथ उस वक्त जब शामली में एक ट्रेन पटरी से उतरी और उस ख़बर को कवर करने के लिए पत्रकार वहां पहुँचा था जहां उसके साथ मेरवे पुलिस के द्वारा मारपीट की गई तो वही इस न्यूस चैनल के पत्रकार के साथ जो भी घटना हुई जिस तरीके से मारपीट हुई उसके बाद सोशल मीडिया पर लोगों ने गुस्ता भी अपना जाहिर किया और साफ़तोर पर सरकार से ये मांग कर रहे हैं लोग की उन जवानों के खिलाफ सक्त से सक्त कार दरवाई की जाए जिसने इस तरीके से इस पत्रकार के साथ मारपीट की है तो वहीं पत्रकार earth alischarma का ये कहना है कि खाली में कुछ दिन पहले ही उने रेल्या में economy गडबडी की खबर को कवर किया था और उस खबर को चुलाया था और उनका यह कहना है कि बदला लेने के लिए जी आर्पी के जवानों ने उनके साथ इस तरीके की मार पीट की गई है इस तरह की बरबरता उनके साथ इसलिए की है तो जिस तरीके से ये पूरी घटना हुई है वो अब जी आर्पी यानी रेलवे पूरिस पर कही सवाल खड़े करती है और अगे खबरों को जाने के सब्सक्राइब करें दिलिनाइट सुनाइट